नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है SHIVALIK JOURNAL में। मैं हूं अरुणेंद्र कुमार। इस वक्त की जो सबसे ज़्यादा चौंकाने वाली खबर है वो पुंछ से आ रही है। जी हाँ, आपको हमने पहले बताया था कि पुंछ में किस तरीके से जो पुंछ जम्मू हाईवे है वहाँ पर सेना के ट्रक में एक भीषण आग लग गई थी, जिसमें पांच जवान शहीद हो गए थे और एक जवान जो है वो बुरी तरह से झुलस गया था, जिनका इलाज चल रहा था। कुछ भी पहले कह पाना मुश्किल था क्योंकि अलग-अलग तरीके की रिपोर्ट्स आ रही थी इस आग को लगने की वजह। वहीं शुरुआती रिपोर्ट में ऐसा लग रहा था कि ये जो आग लगी है ट्रक में वो जो बारिश हो रही थी उस एरिए में लगातार, उसकी वजह से जो बिजली गिरी ट्रक पर उसकी वजह से हुई है। लेकिन अब जब जांच के बाद सेना अधिकारियों ने बहुत बड़ा खुलासा किया है इस मामले में, जो सेना के अधिकारी थे उन्होंने कहा है कि जो ये पुंछ में हादसा हुआ है ये कोई हादसा नहीं है बल्कि एक आतंकवादी हमला है। आतंकवादियों ने घात लगा करके सेना के इस ट्रक पर हमला किया। ये आरआर जो राष्ट्रीय राइफल्स के जवान जो थे इसमें गश्त पर निकले हुए थे इस इलाके में। आपको बता दूं इस इलाके में कुछ वक्त पहले ही एक बहुत बड़ी मुठभेड़ हुई थी, काफ़ी देर तक चली थी। इससे अधिकारी जो सेना के अधिकारी हैं वो ये अनुमान लगा रहे हैं कि इस इलाके में अभी भी बहुत सारे ऐसे जो टेररिस्ट ग्रुप हैं वो एक्टिव हैं जिन्होंने ये हमले को अंजाम दिया है। जी हाँ, बहुत बड़ा हमला ये देखा जा सकता है आतंकवादियों द्वारा, जिस तरीके से राष्ट्रीय राइफल्स के जवानों को जो कि पेट्रोलिंग के लिए निकले थे उस इलाके में उन पर घात लगाकर हमला किया। आपको बता दें उन्होंने हैंड ग्रेनेड इस ट्रक पर फेंके, जिसकी वजह से इस ट्रक में आग लग गई और उस आग की चपेट में आने से जो पांच जवान थे वो वीरगति को प्राप्त हो गए और एक जवान बुरी तरीके से घायल है, जिन्हें रजौरी अस्पताल में ले जाया जा रहा है, ले जाया गया है और, और उनका वहां पर इस वक्त इलाज चल रहा है। अभी तक ये माना जा रहा था कि ये पूरा जो हमला है, ये पूरा जो, ये पूरी जो वारदात है, ये पूरी जो घटना है वो कहीं ना कहीं इसको एक तरीके से आसमानी आकाशीय बिजली गिरने का मामला देखा जा रहा था। लेकिन अब ये साफ हो गया है, अधिकारियों ने जांच के बाद ये साफ कर दिया है कि आतंकवादियों ने हमला किया। वही ये भी बता दूं आपको कि आतंकवादियों ने सिर्फ हैंड ग्रेनेड नहीं फैले फेंके बल्कि गोलियां भी चलाई हैं। जब तक हमारे जवानों को संभलने का मौका मिलता उन्होंने ट्रक पर हैंड ग्रेनेड फेंका और उस ट्रक में उसी दौरान आग लगी और इस आग की चपेट में आने से हमारे जो आरआर यूनिट के जो जवान थे जिन्हें काउंटर टेररिस्ट ऑपरेशन के लिए उस इलाके में भेजा गया था वो इसकी जद में आ गए और वो शहीद हो गए। आपको बता दूं ये बहुत बहुत ही बड़ी खबर है इस वक्त। इस तरीके का हमला जम्मू कश्मीर में काफ़ी समय बाद आप देखने को मिला है। वहीं अब पूरे इलाके को सील कर दिया गया है और पूरे इलाके को कहीं ना कहीं सर्च ऑपरेशन जो है वो लॉन्च कर दिया गया है पूरे इलाके में कि किस वजह से जहां पर भी आतंकवादी हों उनकी तलाश की जा रही है, ताकि आतंकवादियों को इस हमले को अंजाम देने वाले जो भी आतंकवादी हैं उनकी उनको खोज निकाला जाए और उनको जल्द से जल्द ख़त्म किया जाए। ये देश के लिए एक बहुत ही दुखद खबर है कि हमारे पांच जवान जो हैं भारतीय सेना के राष्ट्रीय राइफल्स के, जो कि जम्मू कश्मीर में इस वक्त आतंकवादियों से लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त हुए हैं। और आ, सबसे बड़ी बात यह है कि एक जवान इसमें जो है वो वो अभी घायल हैं, जिनका इलाज चल रहा है। वहीं आपको बता दूं कि जो डिफेंस स्पोक पर्सन हैं, जो सुरक्षा के प्रवक्ता हैं, जो सेना के प्रवक्ता हैं, उन्होंने कहा कि आज करीब तीन बजे, यानी कि आज करीब तीन बजे जो आर्मी की गाड़ी थी वो भिम्बर गली से पुंछ की ओर राजौरी सेक्टर में जा रही थी। तभी आ, कुछ संदिग्ध लोगों ने या फिर कहें जिनकी पहचान नहीं हो सकी उन आतंकवादियों ने आ, हमला किया। उन्होंने आ, जो बारिश थी उसका फ़ायदा उठाया, जो लो विजिबिलिटी थी उसका फ़ायदा उठाया और जिसके कारण उन्होंने हमले को अंजाम दिया और फिर वो वहाँ से भाग गए। लेकिन जब वो ये हमला किया, उन्होंने हैंड ग्रेनेड से हमला किया तो गाड़ी में आग लग गई और फिर उसकी वजह से हमारे जो जवान हैं वो शहीद हो गए हैं। सर्च ऑपरेशन अभी जारी है, पूरे इलाके को सील कर दिया गया है। लगातार जितने भी जो जो सेना के जवान हैं इलाके में, वो पूरी तरीके से अब इन आतंकवादियों को ढूंढने में लग गए हैं। वहीं आपको बता दूं, पुंछ से जिस जगह पर ये हुआ है वहाँ से ये लगभग लगभग नब्बे किलोमीटर दूर बताया जा रहा है ये एरिया, जहाँ पर ये बाटा करके भाटा करके जो जगह है वहाँ पर इस पूरे जो घटना है उस वो हुई है। तो कहीं ना कहीं अब ये देखना है कि ये आतंकवादी कौन थे और इनको जो सेना है और जो सुरक्षा बल है जम्मू कश्मीर में वो कितनी जल्दी इनको ढेर करते हैं और इनका पता लगाते हैं। जैसे ही कोई और अपडेट आएगी इसमें, अभी सेना ने अभी जो जवान शहीद हुए हैं उनके नाम जो हैं अभी वो डिस्क्लोज़ नहीं किए हैं। हो सकता है बहुत जल्द वो नाम डिस्क्लोज़ हो जाएं। हम उनके नाम भी आप तक बहुत जल्द पहुंचाएंगे। जो इस हमले में जो जवान शहीद हुए हैं उनके नाम भी हम आप तक बहुत जल्द पहुंचाएंगे। तब तक के लिए बने रहिएगा SHIVALIK JOURNAL के साथ और देखते रहिएगा SHIVALIK JOURNAL। जय हिंद, जय भारत।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। अगर आप हमारी वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो और लाइक करना ना भूलें।